कनाडा में स्टूडेंट्स के लिए गुड न्यूज़ है, वो गुड न्यूज़ क्या है? वो आईआरसीसी की तरफ से एक latest update आई है जिससे कि स्टूडेंट्स को आने वाले टाइम पे और राहत मिलेगी, स्पेशली जब वो स्टडी कंप्लीट करके वर्क परमिट में आते हैं। तो इसकी डिटेल मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा।
Bells Overseas, the sound of your future.
Hello everyone, मैं kapilbhatia bells overseas से। bells overseas से आप कोई भी इंफॉर्मेशन ले सकते हैं हमारे हेल्पलाइन नंबर 62920-62920 पे कॉल करने के बाद। तो आज जैसा कि मैं बता चुका हूं कि कनाडा से एक गुड न्यूज़ आई है, वो गुड न्यूज़ है कनाडा में जब आप स्टडी कंप्लीट करते हैं तो उसके बाद आप वर्क परमिट अप्लाई करते हैं। वर्क परमिट जब आप अप्लाई करते हैं तो जब तक आपका वर्क परमिट नहीं आता तब तक आप कैसे काम करोगे? तो उसके लिए कनाडा जब आप वर्क परमिट अप्लाई कर देते हो तो तब आपको एक वर्क ऑथराइजेशन लेटर मिलता है। वो वर्क ऑथराइजेशन लेटर मिलते ही आप अपना कोई भी काम ज्वाइन कर सकते हो। लेकिन ये सिर्फ होता है कि 120 डेज़ के लिए था। पहले 120 डेज़ तक आप काम करते थे। अब स्टूडेंट्स को प्रॉब्लम क्या आती थी कि जब अगर मान लो 120 डेज़ में भी उनका वर्क परमिट नहीं आता, उनका रिजल्ट्स नहीं आता था, तो उसके बाद उनको जॉब छोड़नी पड़ती थी। तो यहाँ पर कहीं ना कहीं स्टूडेंट्स को प्रॉब्लम आती थी। तो अब ये प्रॉब्लम दूर की है आईआरसीसी ने। अब उसको उन्होंने 60 डेज़ और बढ़ा दिया है। अब 120 डेज़ की जगह 180 डेज़ कर दिया है। यानी कि जो आपको वर्क ऑथराइजेशन लेटर मिलेगा वो 180 डेज़ तक वैलिड होगा। अगर 180 डेज़ के बाद भी अगर आपका वर्क परमिट नहीं आता है तो भी आप आईआरसीसी को इन्फॉर्म करके अपना काम आगे कंटिन्यू कर सकते हैं। तो इसलिए अब वो वाली प्रॉब्लम अब आने वाले टाइम पे दूर हो जाएगी। वर्क ऑथराइजेशन लेटर अब जो भी स्टूडेंट्स वर्क परमिट के लिए अप्लाई करेंगे उनको 180 डेज़ का ही मिलता है। हालांकि उसके लिए पता है कि वो जो कंडीशंस होती हैं कि आप वर्क परमिट के लिए एलिजिबल होने चाहिए, तो वो वही कंडीशंस होती हैं कि आपका कोर्स कंप्लीट हुआ होना चाहिए, आपकी कोई सप्ली नहीं होनी चाहिए, आपका जो स्टडी परमिट होना चाहिए प्रॉपर स्टडी होनी चाहिए, आपकी स्टडी 8 मंथ से ज़्यादा होनी चाहिए। उसके बाद आप जिस इंस्टीट्यूट में पढ़े हो वो डीएलआई होना चाहिए, उनके पास वर्क परमिट होना चाहिए उस कॉलेज या यूनिवर्सिटी के पास जहाँ भी आपने स्टडी की है। अगर वो कहीं प्राइवेट कॉलेज है जिसके पास वर्क परमिट नहीं है तो आप एलिजिबल नहीं होते। अगर आपकी 8 मंथ से ज़्यादा स्टडी है, आपका कोर्स कंप्लीट है, आप जो भी अपने आपका जो एजुकेशन प्रोवाइडर है चाहे कॉलेज या यूनिवर्सिटी, अगर उससे आपको वर्क परमिट एलिजिबल है तो आप डेफिनेटली आपको वर्क परमिट के लिए एलिजिबल है तो आपको वर्क ऑथराइजेशन लेटर डेफिनेटली मिल जाएगा। इसी तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो और इसको मैक्सिमम शेयर कीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स तक ये चीज़ पहुंच सके।
Bells Overseas, the sound of your future.